हमारे हिंदू भाई ने कहा है कि वो काफी मेरे तक्री देखते है टीवी पे और प्रसन होते है खुसुसान जब मैं हिंदू धर्म के बारे में कहता हूँ और वो कहते हैं कि वो सनातन धर्म को मानते है और सनातन धर्म में भी आपको शायद यह पता होगा कि सबसे अवल किताब भगवत गीता नहीं है वेध है भगवत गीता सनातन धर्म अगर आप पढ़ेंगे आरिय समाज आप आरिय समाज़िए सनातन धर्म में बहुत से किसा में आपको इसकौन से मैं पया था एक बर कलकता में और कलकता में तकरीर थी मेरी उस वक्ष बारिश आती है राष तो होक review लेकिन मेरे साथ आने वारत तो इसकौन के head कलकता के हम लोग दोनों जाते एक van में, vanity van मतलब बड़े मैधान में, माशाला मैधान के बाजों में काफी building है, तो बड़े मैधान में program होता है, तो कोई green room नहीं होता है, तो क्या करते हैं, van लेका आते हैं बस, इसमें मेकप रूम या आराम करने के लिए कंडिशन होता है तो मैस कौन के हेड के साथ में बेटा था तो उन्हें वो ही बात कहीं जो आपने कहा हमाले सबसे अवल है भगवद गीता मैंने बोला ठीक है और कहें का वेद भी ठीक है तो मैंने पूछा ये भगवद गीता हिंदू धरब में दो किसम की किताब है एक है शूति एक है स्मृति शूति मतलब जो भगवान की भीजी हुई किताब वेद और उपनिशत उसने का बिल्कुल सही स्मृति किसे कहते तो उसने कहने लगा स्मृति कहते वो जो आदमी की लिखिवी किताब है मिसाल के तौर पर मनुस्मृति तो मैंने पूछा ये रामायनों महाबारत क्या है तो उसने कहा ये है स्मृति बेशक बिल्कुल सही जवाब था मैं भी ताले बेल मूँ तो मैंने पूछा बिल्कुल सही कहते हैं उपर आती है शुरुती वेदा और उपनिशद स्मृती मतलब दूसरी किताबे मनुस्मिती इतिहास मैंने पूचा यह मांबारत क्या इतिहास है तो मैंने उसे पूचा गुरु जी ये बात मेरे इल्म के हिसाब से भगवत गीता एक हिस्सा है मांबारत का अटरा चेप्टर का सहीए आरे बिल्कूल सहीए आप फूल मुकमेला बैशा तो जब भगवत गीता मांबारत का हिस्सा है तो इसल्हिए उसल्ले है हम लोग को पर-दोस उदा की किताब है भगवत गीता, इंसान की लिखी है, किस के दर ये? स्कॉलर्स के तब के अपके इसकॉन के गुरू भी कहीं हो, लेकिन आप आम आदमी हैं, आप शयाद ये पेचीदा चीदे को जानते नहीं, हम तालिब इलम हैं, मैं स्कॉलर नहीं हूँ, तालिब इलम हू कहते हैं Bhag垂t Gita उपार है लिकिन आप साही कहते हैं कि आपका दिल में, तो मैं पर double standard क्यों जिसके पादा दिल में बदल जाता है, क्या? तू प्लस टू फो ही रहता है चाहिए वो सेकेंड स्टैंडर में या टेंड स्टैंडर में तू प्लस टू वो ही रहेगा फोर बदलेगा नहीं तो मैं ये कहता हूँ गुरुजी से आपके संग से कि आप अपनी किताब लोगों में आम करो हिंदूों में आम करो वेद लेकिन हिंदू दर में सिर्फ ब्रहमन भी वेद को पढ़ सकता है शत्रिया नहीं पढ़ सकता है क्यों बाकी लोग नहीं पढ़ सकते वेच्वियाद शूद्या नहीं पढ़ सकता है क्यों हमारे मदब में उच निच नहीं है काला या सफेद, अमीर या गरीब, राजा या फखीर, पुरान बढ़ सकता है नमास के लिए जब उस इश्वर की हम अबादत करते है जब खड़े होते नमास के लिए कंदे ते कंदा मिला के करते हैं वो फकीर या अमीर या गरीब, फकीर या राजा साथ में खड़ा है तो कंदे ते कंदे मिला के खड़ा होता है और आप याँ जिखेंगे और मैं अल्हम्दलिल्ला कई बार साओधियर रहा गया हूँ और किंग अब्दुल्ला की दावत पे भी गया हूँ माशालला, उनकी सेक्यरिडी रहती है तो सेक्यरिडी हड़ जाती है, आप साथ में तो साथ में अल्हम्दलिल्ला, राजा या फकीर, अमीर या गरीब, काला या सफेद, यक्सा है तो मैं ये कहना चाहता हूँ, अब बलकु सही कह रहे थे कि वेद स्वर की बात करता है, लेकिन खुदा की बात भी करता है भगवत गीता में भी स्वर की बात लिखा है, खुदा का भी लिखा है आप बोले, अल्ला के करीब आने के लिए भगवत गीता सही है बराबर दिया लेकिन जो बहुत सारे आदमी नहीं लिखी हुए गरवन दोल्सो लोगोन नियेक्षा beneि अपने इसाफ से बिल्कुल सही कहा लीकिन इस को का जो गीता घृप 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 चॱ्सॐन परभुप येज़े में सब्सक्कारऄ जो कहा लीकिन एक उर्फीज रखृवन करका मेरे में हो कृ़प बास्सां प्राम हम्मस ने लिखा है हम लोग ने ये कुरान जो है डायरेक्ट अल्ला की नाजिल यह भू इसने जितने भी जिगर मज़ाइब की किताब है जैसे वक्त जाने लगे बदलते के अब बिल्कुल सही के तिन्सों किताब है बाइबल सिक्ड़ों किसम हमारे आयरेफ में 200 किता बाइबल है ऐब कितमे मानेंगे खुरान आप लो कोई भी कुरान नो इंडिया में अमरिका में यूके में हिंदुस्तान में पुना में फू भल्व हो अई एक लख की बात दूर रही आ की मातरा ई की मातरा जबर जेर पेश वो भी फरक नहीं है फत्ता दम्मा कसरा में भी फरक नहीं है ओरीजनल कुरान में तो फत्ता दम्मा कसरा थाने लेकिन आज जब हम पढ़ते है माशाला तो मैं यह कहना चाहता हूँ जितनी किताबे पहले आए आज भी आप बिल्कुल सही कहते है भगवत गीता वेत का निचोड़े लेकिन जब निचोड़ होता है वो असली फल से वंटडिक करे तो फल और एहमें मैं बिल्कुल मानता हूँ स्वामी पगुपता मानते हैं कि भगवत गीता क्या है वेत का श्लोका नमबर 20 में जो कोई दुनियादारी के पीछे भागता है वो गलत खुदाओं के पीछे भागता है आपकी भगवत गीता में लेकर आए दिटिस में और उसका प्रिफेस पड़े ही उसमें लिखा है कि ये जो वेद है वो गाई है बोश्य गाई है और क्रिश्टन क क्या है दूद निकालने वाला इंसान और दूद क्या है भगवत गीता है सभी कह रहा हूं के नहीं प्रिफेस में लिखे ले कौन कहता है आपके स्वामी प्रभू पदा मुझे उसका टांस्टेशन पसंद है अक्सर हमारे हमाँ भी महाशायला पचास से ज्यादा भगवत गीता है मैं लेकिन स्वामी प्रभू पदा के गीता को पसंद करता हूं अच्छी गीता है इसलिए मैं प्रिफेस कह रहा हूं लेकिन उसमें भी लिखा हुआ है उसके अंदर भी वो निचोड़े वेत का निचोड़े लिकिन निचोड़ मतलब ने कि असल फल को गाई को छो तो बराबर के ने दूत्रे बच्चे पईदा करेंगे गाय लेकिन तो गाय को मत छोड़िए इस से हमें पता लगता है उसमें लिखा हुआ है आपके वेद में लिखा हुआ है कि और एक पेगंबर आने वाला है आपकी भगवत गिता में लिखा है चैप्टर नमबर चार में वर्स नमबर साथ से आट में यदा धर्मस किया युग युग में जब भी परेशानी आएंगी इस धर्ती पे तो मैं एक रूप हासल करूँगा आउतार आउतार की सही मानिया आपको मिलेंगा वेश से उसमें पता चलते हैं पैगंबर आखरी पैगंबर आखरी आउतार को अच्छल भकतूं बगवत गिता का है उत्तों किे अद्री सबस्क्राइब ने वाला आ आचका हए और उसमें लिखाता कलकिया उतार की मा के नाम क्या है सुमति सुमति की मानि मैंन अरवि में कहते हैं आमी झालब में भी में धृज़ू के वालदा का नाम वहाम इसमें क्या उतार चैप्टर नमबर दो वर्फ नमबर पांच श्लोक नमबर पांच साथ नौ ग्यारा पंद्रा इसमें लिखा है कि उसके वालित का नाम में विश्णु यास विश्णु यास मतलब खुदा का बंदा अरिभी में तरजमा करेंगा अब्दुल्ला मुम्मस अल्लाव स हम जानते के खुरेश के फैमिली पाइदा हुए ते मुम्मस अल्लाव सलम्म उसमें लिखा है कि वह बारवी तारीक माधव के दिन पर पाइदा होई वह बारवी रभी अवर्व पाइदा है आगे आप पढ़ेंगे वेज में लिखा है कि उसके चार करीब दोस्त थे जिसक के बार में दिकर करें उनको सबसे पहली वही आएंगी वही एंगी एक गार के अंदर हम जानते मुम्मब सल्लाह सबसे पहली वही आए गार फिर वह by करेंगे हिज्रत नौस के तरफ फिर से वापस आएंगे 750th मधिना इंधी आ घंटा सिरिफ तरफ कर सकता मुम्म्म्मत अल कुरान को मानना सिर्फ जरूरी ने अमल करना जरूरी है मैं कहूंगा मैं खुदा को मानता हूं खुदा की बात पर अमल ना करता हूं तो बेकार है मैं कहता हूं मैं मेरे वालिद से से बहूत मुंबस करता हूं वालत की बेढरती करतां। किया फाइदा आप समझ रहे हुँ लेकिन आपने कोछ पहले कि अभी 10- 15 सुषा पहले दाता है कि जो भी है परहना है वेद है और पाइबल," कि जो जो नो उसमें लिखा हुआ है खुदाने उसके उपर आमल करना चाहिए तो मैं आपने इस से आमल करता ही हूँ जो कुछ यह मांता तो हूँ यह कि यह करके वो तो मांता यह मैं नहीं बोल रहा कि आपके लिए कोई हव्ध़ा अलग है मेरे लिए लेकिष व्धा हिसाय के लिए इसालत हुश है मैं जानता हूँ मैं छूश है ची है कि- कि उस खुदा के अवतार पैगमबर आखिप अप मानते हैं कि ने मुंठेम अंपने में आपके लिए सबके लिए एक अची एक मजब का थोड़ी रखता हुँ गुरू रहता कि वो हो एक मदभ के लिए हो सब मदभ के लिए गुरू रहता तो वानता हैं मैं उसको बिलकुल स Hagin ये कहना कि सब मजब यकसा है हूब हूँ ये सही ने यकसानियत है इसलिए मैंने का यकसानियत पे अमल करो आप बोलेंगे मैं सब हिंदू चीज़ पे अमल करूँ का कई हिंदू जाते बुद परस्ती करने के लिए आपने करते हैं अच्छी बात है अल्हम्दलिल्ला इसलिए मैं आपको कॉंग्राइजिनेट करता हूँ मैं कॉंग्राइजिनेट करता हूँ क्योंके सनात अधर्म बुद्परस्ती नहीं करता है अब आदे इंत्यान में सफलता पा गए है अभी ये पुछता हूँ मैं जिसा आपने का आप अगर मुम्म्मद सुल्लाव सुल्म को आखरी पेगंबर मानते है तो उसके पेगाम पे अमल करना जरूरी है सिर्फ पेगाम को पढ़ना जरूरी नहीं पेगाम पे अमल करना जरूरी है अगर मैं कहता हूँ मानता हूँ लकिन अमल ने कर तो कोई फाइदा नहीं तो ये होता है कि अपने मन से खुदा की बात तो आखरी पेगाम में पुराण शडीयm और आखरी पाइगंबर मुहम्मद सलल्ला सलम में मानना जरूरी है फिर ही आप सही तरीकेते मधब को पैचान सकेंगे नहीं तुछ बोलनेगा आपको मुझे यह कहनत है तो आप बोल रहे हैं आमल करना चाहिए आमल करना चाहिए मुम्मित बनने का पूरा कोषिश के तो कि महीं मुम्मिन का क्या रहता है? मैं इतना याद में जटना रखा हूं मैं ठीकार ऐसे बोल नहीं सकता है आपको परसना ही मिलता हूँ अच्छा बाद में मिलेंगे स्टेज के बाद इंशाला हूँ ठीग है अरे कुछ नों की तरफ से कोई अगर सवाल हो तो गहर मुस्लिम बहनों को तरजी दी जाए उनको पहले मुका दिया जाए आपको पहले मुस्सा कर दो आपको पहले जाए जाए में टो गिजसा दो मैं पहले जाए जाए भबाद ने पर दो अग्टिया जाए जाए नेंटा जाए है